धनु राशि 2021 मार्च का महीना कैसा रहेगा? तो धनु राशि वालों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि धनु राशि वाले जातक काफी अशांत रहेंगे मार्च के महीने में। सब कुछ होने के बाद धन भी है, पैसा भी है, समृद्धि भी है, जो चाहिए वो है, अच्छे कपड़े हैं, अच्छा खाने को है, हम जो चाहे वो खरीद सकते हैं, दोस्त भी हैं, अपने भी हैं, लेकिन फिर भी अशांत हैं। तो ये अशांति बाहरी जगत से नहीं होती, अशांति हृदय से अनुभव की जाती है। तो हृदय से आप अपने आप को अशांत और अपूर्ण सा महसूस करेंगे इस महीने। तो मैं आपसे यही कहूंगी कि जब भी हम अपूर्ण फील करते हैं तो बजाय कि हम अपने रिश्तों में उस खुशी को ढूंढें, रिश्तों से और सबसे आप बातें करते रहिए, आप थोड़े से भगवान की तरफ शिफ्ट हो जाया करें, क्योंकि वहां से जैसी शांति की अनुभूति हमें मिलती है वो किसी हिल स्टेशन में जाके भी नहीं मिलती। वस्तुतः लोग शांति ढूंढने के लिए हिल स्टेशन जाते हैं, उन्हें मिलती भी है, क्योंकि अंदर से मन अशांत है, तो बाहर का शांत एनवायरमेंट देख के, बाहर का नेचर देख के खुद को शांत करते हैं। पर वही शांति सोचिए अगर आपके हृदय में ही लहलहा रही है तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता भी नहीं। तो वो जो हृदय की शांति है, वो जो हैप्पीनेस और कामनेस विदिन है, वो आपको प्रभु की शरण में जाकर ही प्राप्त होती है। तो आप चाहें तो इस महीने अपनी अशांति के निवारण हेतु आध्यात्मिक किताबों को पढ़ सकते हैं, पुराणों को पढ़ सकते हैं, जिस भी रिलीजन विशेष के आप हैं अपने उस रिलीजन विशेष की पुस्तक को पढ़ सकते हैं और अपने आप को शांत कर सकते हैं। ये सिर्फ इस महीने की बात है। और अगर आपकी रुचि जागृत हो जाए तो मैं तो कहूंगी आजीवन अपने ग्रंथों और पुराणों को पढ़ें, अपने रिलीजियस टेक्स्ट को पढ़ें और उससे जो भी अच्छा आप सीख सकते हैं, जो भी बेस्ट आप सीख सकते हैं, उसको अपने जीवन में उतार कर वैसा ही व्यवहार करें। तो मानसिक शांति भी उपलब्ध होगी और अंदर से प्रसन्नता भी आपके चेहरे पे झलकेगी, आपके चेहरे पे नूर आने लगेगा। तो वो जो शांति मिसिंग है, उस शांति का सीधा सीधा उपाय बता दिया, प्रभु की कथाओं को पढ़ें, उनकी लीलाओं को पढ़ें, उन्होंने राम या कृष्ण अवतार में क्या क्या लीलाएं की हैं पढ़ें, भोलेनाथ का चरित्र पढ़ें, जिस भी इष्ट से आप जुड़ते हैं उनके चरित्र हमारे पास उपलब्ध हैं, उनको पढ़िए, आपको शांति का अनुभव घर बैठे ही हो जाएगा। लेकिन किसी से कटिएगा मत, सबके साथ रहिएगा, कटना नहीं है। जैसे ही हम परेशान होते हैं हम लोगों से कटने लगते हैं, वो नहीं करना है। धीरे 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 आपको वो शांति भी मिल जाएगी। ये सिर्फ इसी महीने की बात है। तो मेजर कंसर्न इज आप थोड़े अशांत से रहेंगे, आपका मन करेगा मैं यहाँ से कहीं चली जाऊं या चला जाऊं, तो अगर वो हो पा रहा है तो ठीक है, थोड़ी देर के लिए घूम आइए, लेकिन सबसे बेस्ट जो असली रेमेडी है वो मैंने आपको बता दी, उसको परफॉर्म कीजिए इस महीने और देखिए कितने अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। ठीक है, अब हम रोगों की अगर बात करें तो रोग तो ऐसा कुछ नहीं है, मानसिक रोग है कि डिप्रेशन, वो भी एक रोग है। तो डिप्रेशन रूपी रोग आपको थोड़ा ग्रसेगा, उससे बचने की कोशिश करनी है। प्रभु की शरण, उनकी कथाओं को पढ़िए, इससे बड़ा कोई रेमेडी नहीं है। कीर्तन करिए, उनकी कथाओं को पढ़िए, उनके भजनों को कानों में लगा लीजिए हैंड्स फ्री से और सुनिए, you will feel much better, it will give you immense positivity, आपका ऑरा पॉजिटिविटी से जगमगा उठेगा and you will feel very better. ठीक है, अब हम आ जाते हैं लकी नंबर और लकी कलर पे। तो लकी कलर आपका येलो है और ग्रीन है। ग्रीन थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना नेचर, जो शांति आप बाहर ढूंढने जाना चाहते हैं, आप हरा रंग देखेंगे यूल फील बेटर। आप पौधे लगाइए या घर में पौधे जहां हो वहां पे जाके गार्डनिंग कीजिए, थोड़ा सा उनका ध्यान रखिए, you feel better with nature. ठीक है, और साथ ही लकी नंबर जो आपका निकल कर आ रहा है वो आ रहा है लकी नंबर इज नाइन, तो वो आप जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ नाइन नंबर किनका आप तो सबको पता चल ही गया होगा, देवगुरु बृहस्पति का। आपके विवेक को उज्जवल रखेगा तो ये डिप्रेशन रूपी रोग आपको ज्यादा ग्रस्त नहीं पाएगा। तो इन दोनों बातों का उपयोग कीजिए। कोई डिसीजन किसी दिन लेना हो तो देखिए उस दिन में जो डेट्स की युति है वो नाइन बनता है कि नहीं, जैसे एटीन या नाइन स्वयं खुद ही, तो ऐसे दिनों पर डिसीजन लीजिए अपनी विवेक को जागृत रखकर, ठीक है। तो हो सकता है डिसीजंस आपके सही जाएं, क्योंकि जब हम इमोशनली लो होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं, तो हमारे डिसीजंस उतने ग्रेट नहीं होते। तो इन सब बातों का प्रयोग कीजिए और अपने इस महीने को अपने जागृत बुद्धि से, होश में रह के, प्रभु के चरणों में रह के उज्जवल बना लीजिए। Thank you.